तो हे गाइस, कैसे हो आप सब? गेमिंग न्यूज़ 94 के एंड आज गाइस मैं आपको पूरी Controversy एक्सप्लेन करने वाला हूं between Clutchgod and Mazy, जहां पर Clutchgod काफी गुस्सा हो गए थे। आगे आपको बताऊंगा कहां से पूरी चीजें शुरू हुई हैं। जस्ट कुछ टाइम पहले Clutchgod वापस से इस पर Reply किए। तो गाइस जो टाइम पर चल रहा था BGS round three day two पर मैच नंबर फोर, वहां पर बेसिकली हमको एक ऐसा मोमेंट देखने को मिलता है जहां पर लास्ट जोन में बच रही थी दो teams, basically it was two versus three. तो वहां पर एक प्लेयर ड्रैगन के पास थी एक एम फोर एंड एक शॉटगन, जिसको वो रिलोड नहीं कर सकते थे because उसकी एमओ नहीं थी। तो ये चीज जब स्क्रीन पर शो हो रही थी वहां पर Mazy कुछ ऐसा बोल देते हैं।
और अब ड्रैगन, उनके पास आखिरी वो सात गोलियां बची हुई है, पर आप देखिए कि ड्रैगन वो अभी भी रिलोड करना सही नहीं समझ रहे। रिलोड करे, फाइट लेने के लिए जाएं, उनके लिए ज्यादा अच्छा हो सकता है। अद्विक।
तो गाइस जिस तरीके से Mazy ये कहे कि वो रिलोड करना सही नहीं समझ रहे हैं, उनको रिलोड करके फाइट लेनी चाहिए, वो उनके लिए अच्छा होगा। जिसको शेयर करते हुए सबसे पहले Clutchgod ये लिखे, ज्ञान देना कम और अपने काम पे ध्यान ज्यादा देना चाहिए। एंड इसके बाद गाइस हमको Mazy की तरफ से एक स्टोरी देखने को मिली जहाँ पर सीधा Clutchgod को टैग करते हुए वो ये लिखे, भाई का दिमाग थोड़ा स्लो चलता है। एंड फिर ये चीज गाइस Clutchgod को पसंद नहीं आई होगी, वापस से वो अपनी स्टोरी में ये लिखे, गेम खेले भी इतना दिमाग चलता है तो। एंड फिर ये स्टोरी पर Reply करते हुए Mazy ये लिखे, हमेशा यही तो कहा जाता है, पढ़ाई लिखाई तमीज और तहजीब नहीं सिखा सकती। जिसको डिलीट करके वो वापस से ये लिखे, हमेशा कहते हैं पढ़ाई लिखाई करने से तमीज तहजीब नहीं आ सकती। बट इसके बाद गाइस कुछ लोग ये बोलने लगे कि वो रिलोड वाली चीज Mazy ने M4 के लिए बोली है, जिसके बारे में हमको वापस से Clutchgod की तरफ से एक स्टोरी देखने को मिली जहां पर वो ये लिखे, इस ऑडियो को सुनकर कितना अच्छा लग रहा है और जो कुछ बच्चे थे जिन्हें नहीं समझा फिर देखो सुनो क्या बोल रहा है कास्टर। एंड गाइस फिर अगेन हमको Mazy की तरफ से अगेन वो सेम स्टोरी देखने को मिली। अब इसके बाद कुछ गिने चुने लोग जो गाइस हमारी वीडियोस नहीं देखते हैं ऐसी वीडियोस देखते हैं जहाँ पर पूरा मैटर एक्सप्लेन नहीं किया गया होगा, वो Clutchgod को कुछ हेट मैसेज लिख रहे होंगे जिस पर Reply करते हुए Clutchgod ये लिखे, जब ये कास्टर्स प्लेयर के बारे में बुरा भला बोलते हैं जैसे कि हम ह्यूमंस नहीं है, हम रोबोट्स हैं कि सब कुछ ही परफेक्ट होना चाहिए। पर अब एक प्लेयर ने उनकी कास्टिंग पर एडवाइस दिया कि अच्छी कर लो तो वो हो गए ट्रिगर एंड मुझे लिखने लगे कि मेरा ब्रेन स्लो है एंड इस पे मेरा इंपल्सिव नेचर जैसा भी रिएक्ट किया उसके ऊपर मैच्योर होकर विक्टिम कार्ड खेल दिया। तो ये चीज भी देख लो, मेरा मैच्योर आंसर एंड जिन लोगों ने भी इसको Controversy बोला ये देख लो, और जिन्होंने भी वीडियो डाला होगा वाईटी पर ये भी ऐड कर लेना या फिर बिल्कुल भी मत करना। एंड इसके बाद गाइस जस्ट कुछ टाइम पहले Clutchgod वापस से लाइव आए थे, इस पर वो अगेन Reply किए, आप देखिए।
भाई कल के बारे में बात मत करो, छोड़ो अभी। बेवकूफ़ी थी भाई मेरी वो, कि मैं बेवकूफ़ लोग को समझाना चाहता था। कोई बात नहीं, let's end the topic here. कल क्या लफड़ा हुआ? कोई लफड़ा नहीं हुआ भाई, कुछ लफड़ा ही नहीं हुआ, लफड़ा बना दिया गया उसको। मैं भी शॉक लफड़े में चेंज हो गया। कोई बात नहीं ब्रो, मत करो बात उसके बारे में मेरे चैट में। अपन आए आज गेम खेल ले।
तो यार गाइस अभी तक तो हमको यही Reply देखने को मिले हैं। अब देख लेते हैं इसके ऊपर कुछ रिएक्शन। कुछ लोग ये चीज सिड के चैट में भी स्पैम कर रहे थे जिस पर वो कुछ ये रिएक्ट किए।
किसकी स्टोरी उसकी story, I don't give a मेरे को मत पूछो, मेरे को कोई कमेंट ये वो लहसुन नहीं करने का है। <clears throat> BGmi खेलेंगे मस्त सेक्सी सोल प्लेयर के साथ खेलो, नहीं उनको पीएमजीसी के लिए प्रैक्ट-, क्या है कौन बीजीएस के लिए लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं।
Then जो टाइम पर लोल्स लाइव आए ये चीज चल रही थी तो लोल्स वहां पर ये कहे अभी करंटली वो कुछ भी कमेंट करना नहीं चाहते। Then Neyoo ये चीज पर गाइस Clutchgod को सपोर्ट किए थे। वैसे गाइस आपका इसके रिलेटेड क्या कहना है मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। एंड गाइस लफड़ास के रिलेटेड बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है Triggered Insaan की तरफ से। आजकल काफी सारे हमको ई लफड़ास देखने को मिल रहे हैं जिस पर वो एक रील अपलोड किए थे, आप देखिए। एंड अभी Clutchgod के बारे में बात कर रहे हैं तो Clutchgod राउंड थ्री में जो भी टीम्स खेल रही है उनके प्लेयर से कुछ बात की है। बेसिकली Clutchgod एक वे बताए ताकि चीटिंग बिल्कुल कम हो जाए। ऑलरेडी आपको पता ही है क्राफ्टन कितनी सारी टीम्स को डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं फॉर चीटिंग। तो अब देखिए एग्जैक्टली Clutchgod क्या कहे।
जो भी राउंड थ्री खेल रहे हो खेलो, आप पता है कैसे स्टार्ट करने से पहले रिपोर्ट मार दो आप गेम में लोगों को, पूरी लॉबी रिपोर्ट मार दो जो जो आपको लगता है, सबको रिपोर्ट मार दो भाई, सब फैला दो ये बात। हर एक बंदा एटलीस्ट दस बीस बंदे भी अगर सबको रिपोर्ट मारेंगे ना, जो भी उसके बाद क्राफ्टर नहीं पकड़ा तो फिर कुछ नहीं कर सकते, पर मार दो ब्रो। क्योंकि मुझे जहाँ तक पता है ना कि अगर तुम रिपोर्ट मारोगे ना तो फिर वो लोग स्पेसिफिकली वो अकाउंट को ऐसा सर्वे करते हैं कि मतलब ये हैक अगर यूज़ करेगा ना तो इसके जैक निकाल देंगे ना हम लोग। आप कर सकते हो अगर चाहिए तो।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं बीजीएस राउंड थ्री डे टू के बारे में। तो डे टू के बाद गाइस ओवरऑल स्टैंडिंग आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, जहां पर नंबर वन पर है कैमिनी स्पोर्ट्स एंड नंबर थ्री पर रही है team X Spark with 54 point and वो क्वालिफाई कर गए हैं राउंड फोर के लिए, जिस पर सबसे पहले मूवी रिएक्शन दिए, आप देखिए।
TX qualified round four, yes yes yes, I saw point tables, very good very good, अच्छा खेले वो लोग, क्वालिफाई हो गए, होप हम भी हो जाए।
एंड इसके बाद गाइस सीट भी कंग्रेचुलेट किए Scout एंड टीम एक्सपार्क को, आप देखिए।
Congratulations to Mr. Team X Park and Mr. Scout and Sarang Spraygod Ninja. Congratulations to Team X Park for qualifying for round 4. Let's go. Shadow. Shadow. Congratulations, Team X Park. Round 4. Let's see you in round 4. Let's go.
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं ओरेंगुटैन एंड GodLike के रिलेटेड, जिस पर की की Reply किए। तो कुछ टाइम पहले गाइस आपको पता ही है यहाँ पर ओरेंगुटैन की तरफ से हमको एक पॉडकास्ट देखने को मिला था। एंड अब जब ओरेंगुटैन ऑलमोस्ट बीजीएस से बाहर हो गए हैं तो ये चीज के बारे में गाइस की की Reply किए, आप देखिए।
क्या सीन गाइस ओजी का? कुछ बोले थे क्या GodLike को वो? मतलब हाँ वो पॉडकास्ट तो देखा था मैंने, वो बहुत बोल रहे थे बैठ के GodLike को ऐसे बाहर हो जाना चाहिए, बंद हो जानी चाहिए। कोई नहीं यार, नहीं, प्लेयर्स ने नहीं बोला ना, तो प्लेयर्स को बोल के कुछ फायदा नहीं है भाई, वो तो मेहनत ही करते हैं। Guys no hate to players, हाँ भाई प्लेयर्स वगैरह को मत दो भाई, वो तो मेहनत करे बेचारे, नहीं हुए तो उनको क्यों बोल रहे हो, और को ठीक है चलो, इससे ज़्यादा बोलने का नहीं भाई, जितना ज़्यादा बोलते हो ना फिर जब बुरा होता है तो फिर ऐसा बहुत ट्रोल होते हो, मतलब ये तो हमने भी बहुत सीखा है ऐसा, GodLike ने भी, इसलिए भाई थोड़ा कम ही बोला करो यार, फ़ायदा नहीं है, जितना कम बोलोगे उतना अच्छा रहता है।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट है Team Hydra के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है डायनामो की तरफ से। तो गाइस प्रीवियस एक वीडियो में मैंने आपको बताया था जहां पर कुछ टीम के मैचेस ऑफलाइन भी चल रहे हैं एंड ये सेम चीज अब होने वाली है Team Hydra के साथ में, जिसके रिलेटेड डायनामो रिएक्ट किए, आप देखिए।
हाइड्रा के मैचेस कब है? हाइड्रा के मैचेस है परसों, सॉरी परसों नहीं कल, लेकिन ऑफलाइन है तो क्या क्या लाइक पता नहीं ऑफलाइन क्यों कर रहे हैं लोग यार, और सबके मैचेस ऑनलाइन किया, हमारे ग्रुप का ऑफलाइन मजा नहीं आएगा ऑफलाइन में तो।
एंड गाइस हाइड्रा के बारे में बात कर रहे हैं तो राउंड थ्री के रिलेटेड हाइड्रा ऋषभ Reply किए, आप देखिए।
कल हाइड्रा का भी नॉकआउट मैच है, कल टॉप थ्री आना है वरना बीजीएस एन टी। क्या लगता है गाइस आपको? वो तो तुम देख नहीं पाओगे। कल अगर कल अगर सीएसके हार जाती तो सीएसके आउट हो जाएगी। देखो निकल जाना ईजी नहीं है टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि सारी टीम्स ट्राई हार्ड खेलेगी, बट वही आउट परफॉर्म तो करना ही पड़ेगा अगर आप ऊपर जाना चाहते हो। कल सुबह ग्यारह बजे से हमारे मैच है ऑफलाइन वाले।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है Scout की तरफ से। तो गाइस किसी ने Scout से ये पूछा कि हम लोग फाइनल्स में देखना चाहते हैं team X Park versus team zero, जिसके रिलेटेड Scout अपना रिएक्शन दिए, आप देखिए।
बीएस फाइनल्स में टीएक्स वर्सेस टीजी देखना है। ध्रुव राजपूत, कोशिश तो पूरी है। एक है लेगेसी कंटिन्यू करने वाला, एक है फ्रेश न्यू फेसेस के साथ एक नया लेगेसी क्रिएट करना। चैलेंज है बट मजा आएगा, मे बी हंड्रेड परसेंट। रिजल्ट्स के लिए मेरे को नहीं फोकस करना है, मेरे को बस मेहनत, हार्डवर्क पे मेहनत फोकस करना है।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट है जी प्लेयर्स के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है मवी की तरफ से। तो गाइस काफी टाइम से हमको ग्लोबल ई स्पोर्ट्स के प्लेयर लाइव देखने को नहीं मिले हैं, जिसके रिलेटेड काफी लोग मवी से पूछ रहे थे, जिस पर वो ये कहे
जी प्लेयर्स अब खुद होकर नहीं आते स्ट्रीम पे, वरना पहले बिना यार पमेश भैया, पमेश सोनिया, वो लोग ई स्पोर्ट्स फोकस में, they want to focus on e sports, only sports, so they मतलब don't want to क्या, क्या बोलते हैं उसको, enter in content and all, so that's why मैं भी उन लोगों को फोर्स नहीं कर रहा हूं कि तुम लोग ये चीज करो।
और गाइस नेक्स्ट एक बड़ी अपडेट है चरणजोत के रिलेटेड जो कि टीम GodLike का भी पार्ट है। तो गाइस वो रिप्रेजेंट करने वाले हैं टीम इंडिया एक्स एफ सी को वर्चुअल बुंडेसलीगा में, जिसके रिलेटेड एक्टर जॉन अब्राहम भी उनको कंग्रेचुलेट किए, आप देखिए।
Vijay, John Abraham here. Just wanted to congratulate you on your EISL triumph and for your upcoming competitions in the virtual Bundesliga International Series and the Esports FC Pro World Championships. Make India proud and Northeast United FC proud. Good luck, champ.
तो यहाँ गाइस मैंने congratulations to him from our side also. और गाइस नेक्स्ट एक ई स्पोर्ट्स से अलग न्यूज़ है, हम लोग बात करने वाले हैं mister Beast versus T Series के रिलेटेड। तो गाइस अभी करंटली यूट्यूब पर सबसे ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं टी सीरीज के 265 मिलियन, बट मिस्टर बीस्ट के भी हो गए हैं 258 मिलियंस। एंड ये सब्सक्राइबर्स गैप अब काफी कम रह गए, आप देख सकते हो केवल 6.6 मिलियन का। एंड जिस तरीके से मिस्टर बीस्ट के सब्सक्राइबर्स इंक्रीज हो रहे हैं, लुक्स लाइक ये काफी जल्दी टूटने वाला है। तो guys for the first time ये चीज ओपनली शेयर करते हुए मिस्टर बीस्ट इस पर ये लिखे, I challenge the CEO of T Series to a boxing match. Basically T Series के सीईओ को वो एक बॉक्सिंग मैच के लिए चैलेंज कर दिए। अब 99% चांसेस तो गाइस यही है कि कोई भी बॉक्सिंग मैच नहीं होने वाला है, बट अगर हो गया तो guys it's gonna be a big event. By the way काफी लोग इंक्लूडिंग इंडियंस भी मिस्टर बीस्ट को ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। आप किसको सपोर्ट कर रहे हो मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।